Hello everyone, this is Jyoti here आज की वीडियो में बात करने वाले हैं Mankind Pharma की जिसका रिसेंटली अभी IPO आया था और अभी एक्स्चेंज पे लिस्ट पी हो चुकी है 9th of Maco तो इस IPO का जो प्राइस था वो था 1,080 का जो पूरा ओफर फोर सेल था जहां पर पुराने प्रोमोटर्स अपने स्टेक बेच के गए हैं तो अभी यह जो कंपनी है वो 9th Maco एक्स्चेंज पे लिस्ट हो चुकी है और लिस्टिंग काफी जो है अच्छा स्टार्ट हुआ है इसमें जहां पर 20% के लिस्टिंगे इन के साथ जो एक्स्चेंज पे लिस्ट हुई है वो QIB में ने दिखाई और एंकर इंवेस्टर्स ने भी इस आइपो में अच्छा दिखाया था लेकिन डिटेल केटेगरी में इसमें खास दिमांड देखनी को नहीं मिली थी और यह अंडर स्क्राइब हो गया था जितने लोगों ने डिटेल केटेगरी में इसमें अगर देखें तो पिछले कुछ सालों से ग्रो होता आ रहा है कंपनी का ROE 23% से जादा है मिंस कंपनी पैसा बना रही है तो कंपनी जो है फाइनिशली ग्रोही है ब्राइंड की बात करें तो हरको इस ब्राइंड से फिमिलियर है मैंनकाइंड की जो प्रॉड़क्स हैं जो अब लिस्ट होने के बाद मार्केट कैप के बेसिस पर इंडिया की फिफ्ट लार्जेस्ट फार्मसोटिकल कंपनी भी बन चुकी है पहले की चार की बात करें तो पहले नंबर पे संफार्मा है दें डिवीज लैब डॉक्टर रेडी और सिपला और अब पांचिव नंबर मैंन का नाम आ चुका है तो फाइनेंशली जो है काफी ग्रोथ है अगर पिछले एक साल की बात करें तो फार्मसोटिकल कंपनी में कुछ खास रिस्पॉंस देखने को अच्छा जो नहीं देखने को मिला था तो पिछले एक दो महीने से अच्छी एक इप्रूमेंट देखन है और डॉक्टर्स काफी अच्छा जो 80% से जादा जो इंडिया की दॉक्टर्स है वो इसके प्रॉडट्स को प्रिस्क्राइब करते हैं तो अब इन सब के बेसिस पे इस तरीके की कंपनीज में जो है पोर्टफोलियो में ऐसी कंपनीज को एड करना तो बनता है तो अगर अपने प्लाई का था तो आपको जरूर मिल गया होगा तो लॉग तरम के लिए अगर चाहें तो अप इसको भोल करके रख सकते हैं शौर्ट तरम एडवाइज है कि आप इसमें मॉमेंट्टम टेडिंग कर सकते हैं और अगर आपने नहीं किया था तो अगर इसमें हम अगर कि अगर आप इसे रिलेटेड कुछ इन्फरमेशन चाह रहे थे तो आपको मिल गई होगी और भी कुछ अगर आपको डाउट है या कुछ इन्फरमेशन आप चाहते हैं तो आप मुछे कमेंड वाक्स में पूछ सकते हैं थैंक यू